तीसरे चरण के मतदान के लिए पूरा देश जहाँ तैयार हो रहा है तो वहीं क्या है असम में तैयारी, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा सरमा जी। चाणक्य कहा जाता है आपको पूर्वोत्तर भारत का, कितनी सीट लाएँगे इस बार दादा?
सीट तो जनता देगा, लेकिन मेरा अपना आकलन है दस भी हो सकता है, ग्यारह भी हो सकता है, बारह भी हो सकता है, तेरह भी हो सकता है। हमारा कुल मिला के सोलह सीट है, तो हमारा जो प्रयास है तेरह के लिए है।
जब आप असम की बात करते हैं तो आप हमेशा एक चीज कहते हैं, हमको मियां का वोट नहीं चाहिए। आज भी इस बात पर टिके हुए हैं तो फिर जीतेंगे कैसे?
देखिए, हम हमारा कोई प्रिंसिपल्स है, वो प्रिंसिपल में हम पहले भी खड़ा था, आज भी खड़ा है। हम मियाँ मुसलमान समाज को यही बोलता हूं कि आपका वोट हमें चाहिए, लेकिन आप भी बोलिए कि बाल विवाह को हम बंद करेगा। आप भी बोलिए कि हम पॉलीगेमी में विश्वास नहीं रखेगा। अगर कोई लोग मेरा बात मानते हैं कि हमारा बाल विवाह नहीं होगा, पॉलीगमी नहीं होगा, तब ठीक है, तब हमें भी वोट चाहिए और हमको भी उनको मदद करना चाहिए। तो जो बेसिक प्रिंसिपल्स है हम उसमें खड़ा है।
तेजस्वी यादव कह रहे हैं कि जब प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, सेना अध्यक्ष सब हिंदू हैं तो फिर हिंदू को खतरे में बताकर बीजेपी ऐसा नैरेटिव क्यों सेट करती है, डराती है हिंदुओं को?
देखिए, हिंदू को डरने का बहुत सारे चीज है। असम में, बंगाल में, केरला में, जम्मू कश्मीर में हम लोग अपना पॉलिटिकल स्पेस हर दिन खो रहा हूं। इवन बिहार में भी अगर आप एक इलाका को देखें, धीरे धीरे बिहार में भी वो जो प्रोसेस है वो स्टार्ट हो चुका है। सो तेजस्वी जो सिंप्लीफिकेशन का फॉर्मूला का बारे में बात करता है, पॉलिटिक्स और हमारा देश इतना सिंपल नहीं है। हमारा देश में मुसलमान भी राष्ट्रपति हुआ है। ऐसा नहीं है कि देश में कोई कानून बना हुआ है कि हमारा देश में हमेशा के लिए हिंदू ही प्रधानमंत्री बनेगा, हिंदू ही राष्ट्रपति बनेगा।
ये तो आपने भी कहा था कि अगर आने वाले दिनों में चीजें ठीक नहीं हुई तो हो सकता है 2040 तक असम का मुख्यमंत्री कोई मुसलमान हो।
अगर
क्या धर्म के आधारित ही राजनीति होगी दादा?
आप एक बात बताइए, आप कोई भी मुसलमान पोलिंग बूथ में जाइए, वोट क्या सब पार्टी को मिलते हैं? लेकिन आप एक हिंदू पोलिंग बूथ में आइए, हर पार्टी को वोट मिलते हैं। ये जो सेकुलरिज्म है, बाई पार्टीशन जो अप्रोचेज है, ये डेमोक्रेसी का एक इथोस है। हिंदू तो वो डेमोक्रेसी मानते हैं, लेकिन मुसलमान का क्या माँ और बहन वोट दे सकता है? जमात में पहले निर्णय नहीं होता है किसको वोट देना है।
अगर जमात में निर्णय नहीं होते थे तब तो वोट हर पार्टी को मिलते थे, लेकिन निर्णय कोई करता है, आप खाली वोट देने जाते हैं। ये क्या डेमोक्रेसी है?
बदरुद्दीन अजमल ने यूडीएफ के मुखिया कहते हैं कि अब संविधान बदल के कुरान को पीछे करना चाहते हैं, धर्म को पीछे करना चाहते हैं।
कुरान हो गीता हो, उसका आधार में तो देश नहीं चलेगा। देश चलेगा संविधान का आधार पे। और हर धर्म का फंडामेंटल्स होता है। इस्लाम का भी फंडामेंटल्स है, हिंदू का भी फंडामेंटल्स है। हमें वो फंडामेंटल्स को मानना चाहिए। हर धर्म का जो फंडामेंटल्स है इसको हमें सम्मान करना चाहिए। लेकिन जहां तक देश है, देश परंपराओं से चलता है, संस्कृति से चलता है, एक सिविलाइजेशनल वैल्यूज से चलता है, जिसका आधार में संविधान बनता है।
विपक्ष कहता है ये वैल्यूज कहाँ चली जाती हैं जब देश का शीर्ष नेतृत्व मंगलसूत्र जैसी बातें करे या फिर ये कहे कि हिंदू और मुसलमान के आधार पर ही वोट दीजिए या बच्चे जितने हैं उससे डरिए।
देखिए, ये, ये बात कहाँ से शुरू होता है? कोई तो ऐसा बात नहीं करते हैं। आप बोलते हैं कि हम इनहेरिटेंस टैक्स लगाऊंगा। सैम पित्रोदा ने बोल दिया कि 50%, मतलब क्या है? एक माँ जब हमारा बेटियों को जो भी ऑर्नामेंट ज्वेलरी देता है उनका ऊपर तो टैक्स लग जाएगा। यह सरसा कहाँ से आया? कांग्रेस का मैनिफेस्टो से आया, कांग्रेस का लीडर का बयान से आया। अगर कांग्रेस बयानबाजी बंद कर देते हैं तो सरसा होगा नहीं। अगर ये मुसलमान का बात बार-बार कहाँ से आते हैं? आप अगर 4% रिजर्वेशन नहीं देते थे ओबीसी से काट के, या आंध्र प्रदेश में आप ओबीसी से काट के मुसलमान को रिजर्वेशन नहीं देते थे, या मुसलमानों को आप ओबीसी नहीं बनाते थे, तब यह सरसा ही नहीं आते थे। सरसा शुरू कौन करवाता है?
कांग्रेस कहती है बीजेपी फेक नैरेटिव सेट करती है, हमारे मैनिफेस्टो में तो ये कहीं है ही नहीं इस तरह का कोई टैक्स की बात।
आप टैक्स का बात नहीं है, लेकिन एक्सरे करने का बात कौन किया? सैम पित्रोदा ने इनहेरिटेंस टैक्स का बात क्यों किया? मोदी जी ने बोला इसलिए किया। अगर आप ये बयान दे देता है कि सैम पित्रोदा ने इनहेरिटेंस का टैक्स का बारे में बात किया, किसलिए मोदी जी ने इसको रिक्वेस्ट किया था, अमित शाह जी ने इसको रिक्वेस्ट किया था, तब तो इशू रिजॉल्व है। लेकिन वो तो आपका एडवाइजर है, आज भी आप इनको डिजोन नहीं कर रहे, तो आप सैम पित्रोदा से बात कीजिए ना कि कांग्रेस का विजन स्टेटमेंट आप दे रहा है कि नहीं दे रहा है। चिदम्बरम साहब ने ही इनहेरिटेंस टैक्स का बात निकाला था, वही कांग्रेस का मैनिफेस्टो कमेटी का चेयरमैन है।
तो बात कांग्रेस शुरू करता है जब हाथ से निकल जाता है, पहले वो सोचता है कि ये बात करने से हमें पॉइंट्स मिलेगा, जब सीजे अलग हो जाता है तब प्रधानमंत्री को बोलता है आप क्यों बात करता है। अगर आप कर्नाटक में चार परसेंट मुसलमान रिजर्वेशन नहीं देते थे तो बात ही नहीं निकालते थे। शुरू आप करता है वोट का लालच में, जब गेंद आपका हाथ से बाहर हो जाता है तब आप बोलता है बीजेपी क्यों बोलते हैं।
आपने कर्नाटक की बात की, प्रज्वल रेवन्ना का जो एपिसोड है उस पर सवाल उठ रहे हैं कि बीजेपी या तो चुप्पी साधे हुए है या फिर बचाने में लगी है, कैसे देखते हैं इसको?
सबसे पहला बात है, ये जो भी मामला है, मामला का बारे में को, कोई मेरा आइडिया नहीं है, लेकिन आप ये टेप आपका पास दो साल से है, आप उनको अरेस्ट क्यों नहीं किया? आप उसको जर्मनी जाने क्यों दिया? आपका एयरपोर्ट से हो गया ना, बेंगलोर एयरपोर्ट केंद्र का साथ कैसे है?
कांग्रेस के ये तो केंद्र के साथ है ना,
बेंगलोर एयरपोर्ट थोड़े केंद्र का।
इमिग्रेशन तो केंद्र के पास।
अरे इमिग्रेशन का बात तो बाद आएगा, एयरपोर्ट तक पहुंचा कैसे? घर से एयरपोर्ट तक पहुंचा कैसे? अगर स्टेट पुलिस इमिग्रेशन को नोटिस नहीं देगा कि उनको आप रखिए, जाने नहीं दीजिए, तब तक इमिग्रेशन आपको कैसे रुकेगा?
आपको लगता है कांग्रेस ने ये पूरा प्लॉट बनाया है?
कांग्रेस ने ही प्लॉट बनाया है चुनाव का मुद्दा बनाने का। हो सकता है चुनाव की बात वो बात आप भी भूल जाएगा, हमें भी भूल भूलवा दिया जाएगा। हम तो मानते हैं नारी शक्ति का जहां भी अपमान है वो मत भूलिए, चुनाव के लिए इसको इस्तेमाल मत कीजिए, इसको लॉजिकल कंक्लूजन तक आप लेके जाइए।
बंगाल के संदेश खाली में जिस तरह से अभी वीडियो तृणमूल कांग्रेस ने जारी किया और कहा है कि बीजेपी ने साजिश रची है वहां पर महिलाओं का इस्तेमाल करके संदेश खाली में बंगाल की छवि खराब करने के लिए।
नहीं, नहीं, आपने संदेश खाली में अगर षड्यंत्र होते थे वो व्यक्ति को आप लाके बुलवाना चाहिए था, कुछ नहीं हुआ है। सुपुआ इसको आज तक अरेस्ट होने से बसा के कौन रखा है? सीबीआई जो आर्म्स एमुनेशन बरामद किया वहां से, वो कहां से आया? आप ऐसे किसी का वीडियो बना देगा और एक नैरेटिव बनाने का कोशिश करेगा, थोड़े नैरेटिव बनेगा। हमारा माता झूठ बोलता है लेकिन ममता दी सही बोलते हैं। हमारा बहन झूठ बोलेगा लेकिन अभिषेक सही बोलेगा। आप कैसे वो बात मान सकते हो?
दिक्कत आपको इस वीडियो के सामने आने से है या फिर लगता है कि ये एजेंडा ही एक सेट कर दिया जाता है जहां पर महिलाओं का भी इस्तेमाल होना ना, दोनों पार्टी कर रही है ये तो।
कलकत्ता हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट क्या बोला हुआ है कि भाई आपका दिक्कत क्या है सीबीआई का जांच से? आप एक व्यक्ति को बसाने के लिए क्यों इतना कर रहे हैं? ये मैंने बात नहीं बोला हूं, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने बोला है कि बंगाल गवर्नमेंट का क्या मजबूरी है कि एक व्यक्ति को बसाने के लिए आप पूरा एकदम जाल फैला रहा है। ये सब मेरा सब नहीं है, चंद्रचूड़ साहब का शब्द है। भाई छोड़ दीजिए ना, एक व्यक्ति अगर खराब काम किया है, वो थोड़े टीएमसी है, आप उसको सीबीआई का हवाला कीजिए, इसका साथ इंटरोगेशन होने दीजिए, सबूत आएगा आएगा, नहीं आएगा तो वो व्यक्ति निर्दोष बन जाएगा। लेकिन आप टीएमसी पूरा मैकेनिज्म उस व्यक्ति का पीछे आपने क्यों लगा दिया है?
राजभवन में काम करने वाली एक महिला ने राज्यपाल पर मोलेस्टेशन के आरोप लगाए हैं, लिखित शिकायत दर्ज हुई है। तृणमूल कांग्रेस कह रही है कि बीजेपी राज्यपाल को भी बचाने की कोशिश करती है और ये शर्मसार करने वाली बात।
देखिए, ये राज्यपाल is very critical of TMC. अगर ऐसे कोई एलिगेशन आ जाता है तो अलग बात है, लेकिन ये एक बैकड्रॉप में आया है। जब से राज्यपाल महोदय ममता दीदी का गवर्नमेंट को क्लोज स्क्रूटिनी में ले रहा है, तभी ऐसा बात आया है, तो उसका भी निष्पक्ष जांच होगा, लेकिन वो जांच कलकत्ता पुलिस नहीं करेगा। आप नेशनल कमीशन ऑफ वुमेन को दीजिए जांच करने के लिए। लेकिन जब सीएम जांच होने का पहले ही बोल दिया, तब तो वह जांच निरपेक्ष नहीं होगा। आज जांच दे दीजिए किसी को, जांच होगा। अगर कोई महिलाएं बोला है थाने में आके कुछ बातें, जरूर उनको सुनना चाहिए। लेकिन जब ममता दी क्यों प्रोएक्टिव हो गया उसका पीछे, वो भी आपको देखना चाहिए।
साजिश लग रही है, ये भी आपको साजिश लग रही है, चुनाव के पहले हो रही है, प्रधानमंत्री के दौरे के पहले?
ये, ये कलकत्ता में, बंगाल में एक पुलिस का इस्तेमाल और लोगों का इस्तेमाल हर दम होते रहता है, हर वक्त होते रहते हैं। वहां में तो कोई कानून है ही नहीं। आज मैं भी अगर एक दिन चला जाऊं, नेक्स्ट डे मेरा ऊपर भी कोई एफआईआर हो जाएगा, उसका कोई बेसिस नहीं चाहिए, कोई बेसिस ही नहीं चाहिए। वहां में तो पुलिस को पूरा पॉलिटिकली यूज किया जाता है।
अब मैं राहुल गांधी पर पूछना चाहूंगी, रायबरेली से लड़ेंगे, अमेठी से नहीं लड़ेंगे?
देखिए, रायबरेली से रहे, अमेठी से लड़े, हमें क्या तकलीफ है? हारना तो आपको दोनों सीट से है। आप अमेठी से भी लड़ते थे तब भी हार जाते थे, रायबरेली से हार लड़ते हैं तब भी हार जाते थे। राहुल ने थोड़ा बुद्धिमत्ता का काम किया कि अमेठी से लाखों में हार जाता था, शायद रायबरेली में हजार से हारूंगा, तो थोड़ा सा उनने बुद्धिमत्ता से काम किया है, उसको तो साधुवाद ही देना है।
आपको हमेशा उनकी बुद्धि से क्या ऐतराज रहता है राहुल गांधी की?
मैं तो साधुवाद दिया ना उनको कि एक बुद्धि का काम किया कि अमेठी जाने से बड़ा वोट से हारता था, जाना तो एक सीट में था, फैमिली का सीट, या तो प्रियंका को जाना था या राहुल को जाना था, एकदम दोनों तो आप खाली नहीं छोड़ सकता है। एक में जाना था तो उन्होंने जो थोड़ा सा सेफ लगा उसमें चला गया।
बीजेपी, कांग्रेस कह रही है कि बीजेपी डर गई है क्योंकि राहुल गांधी मैदान में उतर गए हैं, प्रियंका गांधी की अभी समय आना बाकी है।
नहीं, बीजेपी तो हमेशा राहुल से डरता है।
बीजेपी तो राहुल से डरता है, राहुल बोलता है डरो मत, तो इसीलिए आजकल हमने भी सीख लिया कि डरना नहीं है, नहीं तो हम डरते थे राहुल से। भाई इतना भयंकर नेता है, आप कैंपेन आएगा तो सारे सीट आप जीत लेगा, आपका सामने कौन खड़ा हो सकता है। हम लोग तो पहले डरता, डरते थे, लेकिन बाद में राहुल ने ही हमें सिखा दिया कि डरो मत, मैं इतना बड़ा व्यक्ति नहीं हूं, आप मुझसे मत डरो। तो इसलिए आजकल हम लोग डरता नहीं हूं।
राहुल गांधी कहते हैं कि मुद्दों से भटक जाती है बीजेपी, हिंदू मुसलमान कर रहे हैं क्योंकि हार रहे हैं, विकास पर बात हुई दो फेज में, डर लगा तो मुसलमान पर आ।
देश का मुद्दा तो है ही ना हिंदू मुसलमान। अब हमारा देश में जो देश का विभाजन ही हिंदू मुसलमान मसला पर हुआ है, वो देश में हिंदू मुसलमान क्या मुद्दा नहीं है? राहुल को लगता है कि लव जिहाद मुद्दा नहीं है, राहुल को लगता है यूसीसी मुद्दा नहीं है, राहुल को लगता है पॉलीगेमी मुद्दा नहीं है। आपके लिए हिंदू में मुद्दा लगता है, कास्ट सेंसस आपके लिए मुद्दा है, लेकिन हम जब बोलता हूं मुसलमान में भी कास्ट सेंसस करो तो अब वो मुद्दा नहीं है। तो देश में मुद्दा क्या है उसके लिए भी राहुल से परमिशन लेना पड़ेगा।
कांग्रेस में ऐसा क्या है जो आपको लगता है कि वो अभी क्या जमीन से दूर होती चली जा रही है या उनको नुकसान हो रहा है, क्योंकि वो कह रहे हैं कि हम इस बार सरकार बना लेंगे।
कांग्रेस में राहुल ही है, उसके लिए जमीन में कांग्रेस नहीं है। जब तक राहुल रहेगा तब तक कांग्रेस जमीन पर कै-, कैसे आएगा? वो तो घूमते रहता है, कभी शेष खिलाता है, कभी ट्रैक्टर में चला जाता है, कभी फ्लाइट में, कभी हवा में, कभी आकाश में। तो राहुल को पहले जमीन आने पड़ेगा ना।
प्रियंका गांधी चुनाव नहीं लड़ रही हैं, कह रहे हैं कि इसके पीछे बहुत बड़ी स्ट्रैटेजी है कांग्रेस की।
देखो, चुनाव लड़ना चाहिए। अगर आप पंचायत का चुनाव भी नहीं लड़ेगा, जि-, जिला परिषद का भी चुनाव नहीं लड़ेगा, एमएलए एमपी का भी चुनाव नहीं लड़ेगा, तब चुने हुआ लोगों का पीछे बात करना छोड़ दो ना। पहले एक बार तो चुनाव जीत लो खुद। नहीं, मैंने इसको आह्वान कर रहा हूं भाई, एक बार जीत लो तब अच्छा लगता है। आप पार्लियामेंट में नहीं है, पूरा पार्लियामेंट्री सिस्टम का बारे में बात शुरू कर देते हो। एक बार चलो जीत लो तो अब अकाउंटेबिलिटी आ जाते हैं ना। अभी तो ये लोग क्या है, ये लोग विदाउट अकाउंटेबिलिटी खोले मशीन गन है, जहां भी है वो फायर करते रहते हैं। किसलिए? वो लोग जानते हैं मेरा कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है, कुछ भी होगा बोलेगा तो खड़गे प्रेसिडेंट है, हम तो कुछ नहीं हूं।
बीजेपी ने बहुत सारी बातें की कि जम्मू कश्मीर में आतंकवाद कम हुआ है, लेकिन हाल ही में फिर एक बार एयरफोर्स पर हमला हुआ, सवाल खड़े हो जाते हैं ना दादा।
नहीं, जम्मू कश्मीर में आतंकवाद कम हुआ बोला है, खत्म हुआ है तो ये नहीं बोला है। 370 का बाद स्टेटिस्टिक्स और जमीनी हालत ये बोलता है कि आतंकवाद कम हुआ है। आसाम से भी कोई टूरिस्ट गया है, घूम के आया है, पहले तो हालत नहीं था।
तो सुधार हुआ है, लेकिन संपूर्ण सुधार हुआ है वो तो दावा किसी का नहीं है।
क्या ये बात सच है कि राजपूत वोट नाराज हो रहे हैं जगह जगह पर या टुकड़ियों में नाराजगी हो रही है इसलिए संभालने की कोशिश कर रही है बीजेपी?
नहीं, राजपूत कौन है? धामी जी तो राजपूत है, जोगी जी तो राजपूत ही है। तो बीजेपी में राजपूत और बीजेपी, उसमें क्वेश्चन मार्क कहाँ आते हैं? कोई एक इकाई में, कोई एक इलाका में कोई स्पेसिफिक प्रॉब्लम हो सकता है। राजनाथ सिंह जी तो राजपूत ही है। तो ऐसे कोई प्रदेश में कोई लोगों का बयान हो गया और उसका कारण आप सोचेगा राजपूत बीजेपी में नहीं है, ब्राह्मण नहीं है, ओबीसी नहीं है, एसटी नहीं है, एससी नहीं है, ये तो बहुत ही एक्सट्रीम इंटरप्रिटेशन हो जाते हैं।
असम ने मनमोहन सिंह को प्रधानमंत्री बनाया कई बार, लेकिन अब अगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को देखते हैं तो अंतर क्या देखते हैं और आपको क्या अंतर सीखा क्या आपने?
देखिए, मनमोहन सिंह अभी राजनीति में नहीं है और वो रिटायरमेंट का मूड में है या रिटायरमेंट हो चुका है, तो मैं उनका संबंध इस चुनाव में नहीं लाना चाहता हूं और कंपैरिजन भी नहीं होता है, मोदी मोदी है, तो अभी मनमोहन सिंह का इश्यू नहीं लाना ही ठीक है।
कैसे पूछते हैं आप मोदी को मोदी, कौन सी एक बात है जो मोदी बना देती है?
देखिए, मोदी जी को एक बात मोदी बना देता है, भाई हम भारत के लिए लड़ रहा हूं, हमारा कुछ भी आगे कुछ भी नहीं है, देश ही मेरा सब कुछ है और मैं समर्पित हूं। हम किसी में वो ताकत नहीं है देश के लिए सौ प्रतिशत समर्पित रहने का।
पाकिस्तान के मंत्री ने कांग्रेस की और राहुल गांधी की प्रशंसा की है, कुछ कहेंगे?
मैंने देखा हूं राहुल जी को अगली चुनाव पाकिस्तान से लड़ना चाहिए, जीतेगा, अच्छा वोट से जीतेगा। ऐसे तो हाफ टू हाफ मुस्लिम लीग का सपोर्ट से तो वो चुनाव जीतते ही, जिन्ना का जो ओरिजिनल पार्टी था उनका सपोर्ट से ही वो चुनाव जीतते हैं।
भरोसा आपको? भारत
अभी थोड़ा पेरेंट कंट्री में भी जाके एक बार लड़के आना चाहिए, भारत का सम्मान बढ़ेगा। वो पाकिस्तान में जाए, लाखों वोट से जीते। हो सकता है पाकिस्तान में जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी हो रहा है उसमें राहुल जी कुछ ठीक भी कर सकता है। बहुत बड़ा साइंटिस्ट है,
राहुल जी साइंटिस्ट हैं,
बहुत बड़ा पॉलिटिकल साइंटिस्ट है, चेस प्लेयर भी है।
ये आप ये बताइए, इस बार आपको कितनी सीट का भरोसा है? 400 पार का सपना साकार होता लग रहा है?
देखिए, साठ सौ पार हमारा लक्ष्य है। एनडीए मिलके हम लोग साठ का, साठ सौ का लक्ष्य तक तेजी से आगे बढ़ रहा हूं।
बड़ा दिलचस्प होगा मुकाबला देखना कि आखिरकार कितनी सीटें आती हैं एनडीए की। कैमरा पर्सन सूरज पांडे के साथ मनोज्ञा लोईवाल, गुवाहाटी, असम, ABP news.